So finally I am launching Prachand Physics batch. ये बैच JEE और NEET एस्पायरेंट्स के लिए है, जो बच्चे अपना JEE और NEET का एग्जाम 2024 और 2025 में देने वाले हैं। जो बच्चे फ्यूचर में देख रहे हैं 2026, 2027, वो भी कर सकते हैं, सिलेबस सेम ही रहता है ना, ठीक है। पर इन बच्चों को मैं पूरा का पूरा फिजिक्स का सिलेबस कंप्लीटली फ्री, पूरा नेक्स्ट 7 टू 8 मंथ्स में कंप्लीट फिजिक्स मैं पढ़ाने वाला हूं तुमको यूट्यूब पे 100% फ्री। उसका मैं डिटेल प्लान अभी तुम्हें बताने वाला हूं JEE और NEET के बच्चों के लिए, पूरा कंप्लीट मैं डिटेल शेयर करने वाला हूं यहाँ पे तुम्हारे साथ। तो देखो, पहले तो मैं तुम्हें टाइमिंग बता देता हूं, है ना। पहले तो मैं बताऊंगा कौन से मंथ में हम कौन कौन से चैप्टर करने वाले हैं इलेवन ट्वेल्थ के, वो बताऊंगा, और ये पूरी लिस्ट तुम्हें टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और साथ में सबसे पहले मैं तुम्हें टाइमिंग बता देता हूं ना, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस से लेके सब कुछ। तो देखो है ना कैसे चलने वाला ये प्लान। हर रोज every day every day every day 4 to 5:30 हमने टाइमिंग ये इसलिए रखी है क्योंकि स्कूल के बच्चे भी लौट के आ जाते हैं, जो बच्चे ऑफलाइन कोचिंग वगैरह में पढ़ रहे हैं वो भी आ जाएंगे ना, क्योंकि भाई फिजिक्स पढ़ने सब आते हैं मेरे पास, सब आते हैं, ठीक है। 4 टू 5:30 हर रोज हम इलेवेंथ करने वाले हैं, Monday to Saturday every day. सुनो बहुत आराम से, ध्यान से सुनो, सब बता रहा हूँ। 4 टू 5:30 हमारा इलेवेंथ चलेगा। तो जो बच्चे 2024 या 2025 के लिए है ना, है ना, उनको ये उनको ये वाली क्लास करनी है ना। जो बच्चे 2025 वाले उनको बस ये 4 टू 5:30 करनी है, उनको दूसरा नहीं करना। जो बच्चे इलेवेंथ क्लास में है अभी 2025 में एग्जाम देंगे, सीधी बात है इलेवेंथ क्लास में उनको बस ये करना है, हर रोज 4 टू 5:30 मंडे टू सैटरडे तुम्हारी फिजिक्स की क्लास चलेगी, ठीक है। अब ट्वेल्थ की कब चलेगी? 6:15 बजे। तो 5:30 पे अपन ये खत्म कर देंगे, तुम्हारे पास 45 मिनट का ब्रेक है, खाना वाना खाओ, जो भी है दिमाग में फ्रेश करो। 6:15 बजे अपनी क्लास चालू हो जाएगी, 6:15 से 7:45 है ना, डेढ़ घंटे की अपनी क्लास रहेगी। जरूरत पड़ेगी कभी कभी खिंच जाएगी, वो तो होता ही रहता है, है ना, वरना डेढ़ घंटे की क्लास रहेगी। 6:15 से 7:45 तक अपनी क्लास रहेगी, Class 12th की फिजिक्स चलेगी हर रोज, अगेन मंडे टू सैटरडे। तो जिन बच्चों को एक साल में पूरा सिलेबस करना है, ड्रॉपर के बच्चे, है ना, या फिर वो बच्चे आ, जिनको जो ट्वेल्थ में होते हैं पर बोलते हैं इलेवेंथ वेस्टेड, है ना, उनके लिए हर रोज दो क्लास रहेंगी ना। 4 टू 5:30 11 चलेगा, 6:15 टू 7:45 5 PM तुम्हारा ट्वेल्थ का फिजिक्स चलेगा ना। अभी ऑरेंज और ग्रीन कलर का भी मैं मतलब बता देता हूँ ना, ठीक है। तो देखो ग्रीन मतलब ये क्लासेस तुम्हें अक्षय सर लेने वाले हैं, अक्षय सर तुम्हें अक्षय सर तुम्हें न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करवाएंगे, ठीक है। मैं ऑरेंज मतलब मेरा है, वो क्लासेस मैं लेने वाला हूं, मैं तुम्हें पूरा पढ़ाऊंगा, है ना। अपने क्लास के जो नोट्स के क्वेश्चन वोश्चन होते हैं वो सब तुम्हें ए टू जेड पूरा थरो करवाऊंगा, थरो ए टू जेड होने वाला है, ठीक है। तो जैसे देखो इलेवेंथ का प्लान देखो, तो इलेवेंथ की क्लास मेरी चलेगी टीटीएस में, इसमें मैं पढ़ाऊंगा, हर रोज पढ़ाऊंगा, है ना। तो आज मैंने ट्यूसडे को जो पढ़ाया, अगले दिन तुम्हें kota के मॉड्यूल्स करवाएंगे, शीट्स करवाएंगे, अच्छे से न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करवाएंगे ना। जो भी मैं पढ़ाऊंगा, जैसे आज मैंने तुम्हें पढ़ाया मान लो न्यूटन लॉज ऑफ मोशन, उसी दिन उसी दिन तुरंत क्लास खत्म होती है, इसके नोट्स तुम्हें टेलीग्राम पे मिल जाएंगे और डीपीपी, ठीक है। NEET के बच्चों को NEET की डीपीपी मिलेगी, JEE के बच्चों को JEE की डीपीपी मिलेगी, दोनों के टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में। डीपीपी के हर क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन, हर क्वेश्चन का video error free material, completely free, A to Z, है ना। बहुत से लोग बोलते हैं ना फ्री फ्री फ्री, आज तो कुछ देखो आप यहाँ पे, है ना, कंप्लीटली कोई ऐड नहीं, कुछ नहीं, हमारी वेबसाइट पे भी कोई ऐड नहीं आता है ना, ये रहा, है ना। उसके बाद, उसके बाद देखो है ना, फिर अगले दिन अक्षय सर ने क्वेश्चन करा, फिर मेरी अगली क्लास अल्टरनेट क्लास है ना, फिर क्वेश्चन है ना। तो ये अपना प्लान रहेगा, ये इलेवंथ के बच्चों का हो गया, मतलब इलेवंथ के सिलेबस के लिए कंप्लीट इलेवंथ का सिलेबस रहेगा, नेक्स्ट सेवन टू एट मंथ में करेंगे, है ना। ट्वेल्थ के बच्चों का देखो, जैसे आज मैंने, है ना, मेरी क्लास चलेगी एमडब्ल्यूएफ को, ट्वेल्थ में क्लास चलेगी मंडे वेनसडे फ्राइडे, इलेवंथ में चलेगी मेरी क्लास ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे, ठीक है। अल्टर, उसी में अल्टरनेट डे अक्षय सर तुम्हें क्वेश्चन कराने वाले, वो तुम्हें दिख रहा है, कलर से दिख रहा है, है ना। तो ट्वेल्थ में मैंने जैसे मान लो आज इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ाया, तो उसकी डीपीपी तुम्हें मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे। अगले दिन, अगले दिन क्या होगा, अक्षय सर उस पर न्यूमेरिकल कराएंगे ना, जो kota की शीट और मॉड्यूल हो उनके क्वेश्चन कराएंगे। फिर इस तरह से हमारा प्लान चलने वाला है ना। संडे को अपने जनरल सेशंस होंगे, तुम्हारी आस्क मी एनीथिंग सेशन होंगे, यूट्यूब पे ही होंगे ना, ठीक है। क्वेरी वगैरह तुम जो भी तुम अपनी पूछ सकते हो, लाइव डाउट्स पूछ सकते हो ना, जो भी तुम्हारे हैं। हम इंडी डाउट सेशन भी लगाने वाले हैं ना, तुम्हें पता है PhysicsAHOLICS में मेरे साथ नो फिजिक्स टीचर जुड़े हुए ना, तो तुम्हारे लाइव डाउट सेशन भी लगेंगे, वो भी तुम आके डिस्कस कर सकते हो, तुम्हारे जो भी डाउट्स है ना, ठीक है। ऑल्दो हम हर क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन देने वाले हैं यहाँ पे, पर वो भी तुम डिस्कस कर सकते हो। और जब भी मैं टॉपिक क्लास में पढ़ाऊंगा उस समय जो भी डाउट आएंगे तो ऑन द स्पॉट वो तो क्लियर कर ही सकते हो, उसमें कोई डाउट नहीं ना। Live mock test, ask me anything session, live doubts, strategy, motivation, जो भी चाहिए ना, वो सब अपन संडे को रखेंगे, वो वेरिएबल टाइम पे रहेगा, वो बता देंगे जब भी होगा, है ना, ठीक है। तो ये है, अब मैं इसके बारे में बता देता हूँ ना। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, NEET अंडरस्कोर फिजिक्स और I T J underscore physics है ना। और भाई प्लीज इसको शेयर कर देना, है ना, ठीक है। ये मत करना कि बस मेरा अकेला भला हो जाए किसी और का ना, डोंट डू दैट, है ना। अच्छा मैं ये बता देता हूँ ना, जो ट्वेल्थ वाली सीरीज है, है ना, इसकी टाइमिंग है सिक्स फिफ्टीन टू सेवन फोर्टी फाइव, ये मेरे चैनल पे चलने वाली है, ठीक है, PhysicsAHOLICS पे, जिस पर तुम वीडियो देख रहे हो ना। ये जो इलेवंथ वाली सीरीज है, ये एक NEET अल्केमी चैनल है, उस पर चलने वाली, unacademy का चैनल है NEET अल्केमी, उस पर मैं ही चलाने वाला हूँ ना, क्योंकि देखो आवर का इशू होता है। अब ये मत सोचना JEE वाले बच्चे की NEET अल्केमी चैनल है, नहीं भाई, पूरा कराऊंगा, ए टू जेड कराऊंगा, तुम्हें इसकी चिंता नहीं करनी ना, है ना। चैनल कुछ भी हो, चैनल का नाम कुछ भी हो, कंप्लीट कराने वाला हूँ, तो सारे बच्चे अटेंड कर सकते हैं इसको, है ना, ठीक है। अब मैं तुम्हें बता देता हूँ कौन से मंथ में हम क्या करने वाले हैं ना, वो प्लान हमारा ये है। और ये सारा प्लान मैं तुम्हारे साथ टेलीग्राम पे अभी शेयर कर दूंगा, तो टेलीग्राम पे तुम्हें ये पूरा का पूरा मिल जाएगा ना। भाई लाइक और सब्सक्राइब कर देना यार, है ना, क्योंकि चैनल पे थोड़े इतना सब हमने ऑलरेडी डाल रखा है, ये कर रहे हैं ना, तो थोड़े सब्सक्राइबर बढ़ते तो अच्छा भी लगता है ना, ठीक है। तो देखो भाई इलेवन का प्लान बता देता हूँ। इलेवंथ में अपनी four to five thirty P M class चलेगी हर रोज, है ना, ठीक है। ये सारे हर रोज जो लेक्चर होगा उसकी लिंक तुम्हें हर रोज टेलीग्राम पे मिल जाएगी, इसलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम पे कनेक्ट हो जाना। एवरीडे जो भी मटेरियल से लेके सब कुछ टेलीग्राम पे मिलेगा। NEET और JEE के बच्चों का अलग अलग टेलीग्राम में लिंक डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में लिंक डली है। तो देखो बेसिक मैथ्स हम स्टार्ट कर रहे हैं एट्थ जून से, ठीक है, इलेवेंथ के बच्चे है ना, तो अपनी क्लास चलेगी एट जून से। अपन बेसिक मैथ्स में ए टू जेड थरोली कराऊंगा, बहुत डिटेल में कराता हूं मैं बेसिक मैथ्स, बहुत डिटेल में कराता हूं, ठीक है। उसके बाद वेक्टर अपना स्टार्ट हो जाएगा ट्वेंटी नाइन जून से, ठीक है। अल्टरनेट क्लासेस है वो बहुत डिटेल में कराऊंगा। बेसिक मैथ्स में जल्दबाजी में नहीं करता। कोई कहेगा सर आप तीन हफ्ते क्यों करा रहे हो, भाई मैं कराता हूँ, दैट इज माई स्टाइल। इतने डिटेल में करा दूंगा कि फिर कभी फिजिक्स में तुम्हें दिक्कत नहीं आएगी, है ना। वेक्टर भी हम बहुत डिटेल में करेंगे ना। उसके बाद मैं एग्जैक्ट डेट नहीं बताऊंगा ना, क्योंकि एक दो दिन आगे पीछे चलता रहता है भैया ना। पर कौन से मंथ में अपन क्या करने वाले वो बता देता हूँ ना। जुलाई मंथ में हम यूनिट्स एंड डायमेंशन, एरर वगैरह, सिग्निफिकेंट फिगर, काइनेमेटिक्स कर लेंगे।
अगस्त मंथ में हम काइनेमेटिक्स का रिलेटिव मोशन वाला part, NLM, Newton laws of motion, friction, circular motion कर लेंगे। सितंबर मंथ में हम करने वाले हैं work power energy, centre of mass, collision, variable mass system, rotation, है ना ये। अक्टूबर मंथ में हम करेंगे एसएचएम, वेव्स एंड स्ट्रिंग, ठीक है। नवंबर में हम करेंगे साउंड, फ्लूइड्स और अपना इलास्टिसिटी वाला चैप्टर, ठीक है। और फिर दिसंबर मंथ में हम अपनी थर्मल फिजिक्स करने वाले हैं। ये इलेवंथ का प्लान हो गया। ट्वेल्थ का प्लान बता देता हूँ, ये तुम्हें मिल जाएगा, चिंता मत करो, ये मिल जाएगा टेलीग्राम पे ना, अभी मैं बता देता हूँ, है ना। नौ जून से स्टार्ट करेंगे ट्वेल्थ की, है ना। तो अपन अभी मॉडर्न फिजिक्स से स्टार्ट करने वाले हैं क्योंकि बहुत स्कोरिंग टॉपिक होता है। लोग क्या करते हैं इसे एंड एंड में जल्दबाजी में पढ़ा देते हैं, नहीं तो भाई अपन इसको जल्दबाजी में नहीं करेंगे, बहुत डिटेल में बहुत अच्छे तरीके से करने वाले हैं ना। तो मॉडर्न फिजिक्स है ना पूरी करवाने वाला हूँ, है ना, तुम्हारी नाइन्थ जून से स्टार्ट होगी। न्यूक्लियर फिजिक्स अपनी स्टार्ट हो जाएगी ट्वेंटी सिक्स जून से, ठीक है। दो वीक मॉडर्न फिजिक्स चलेगी, फिर न्यूक्लियर फिजिक्स बहुत डिटेल में तगड़े तरीके से, मतलब जो ये तुमने सीरीज एक बार कर ली और डीपीपी सॉल्व कर ली तो एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाए तुम कर लोगे, मतलब वो पक्का सिक्योर हो जाएगा। तो ये ये सबसे ज्यादा high exam point of view से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता ही है, क्योंकि सबसे कम टाइम में तैयार होता है और सबसे ज्यादा नंबर देके जाता है, सबसे ज्यादा नंबर देके जाता है। और इसका क्वेश्चन ऐसा है कि अगर तुमने पढ़ लिया है तो तुम कर ही लोगे, ठीक। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जुलाई में अपन करेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक गॉस लॉ कंडक्टर। अगस्त मंथ में ग्रेविटेशन, आई थिंक सबको पता होगा, मैं मैं ग्रेविटेशन ट्वेल्थ के बाद कराता हूँ ना, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ने के बाद पूरा ग्रेविटेशन अच्छे से समझ में आता है। class 11th का टॉपिक है पर मैं ट्वेल्थ में कराता हूँ ना। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक के बाद अब मैं ग्रेविटेशन कराऊंगा, फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी, फिर कैपेसिटर, ये अगस्त मंथ में पढ़ेंगे, है ना। फिर सितंबर मंथ में अपन क्या करने वाले हैं, मैग्नेटिज्म पूरा ए टू जेड जितना भी मैग्नेटिज्म है तुम्हारा ना, bar magnet, magnetic field, magnetic force complete, है ना। अक्टूबर मंथ में ईएमआई, अल्टरनेटिंग करंट और ईएम वेव्स। नवंबर में ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, एक महीना चलेगा पूरा ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, मस्त पूरा डिटेल में ए टू जेड खत्म करा देंगे ना। दिसंबर में वेव ऑप्टिक्स करेंगे, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट और सेमीकंडक्टर, ठीक है। तो अपना ये टारगेट है कि दिसंबर है ना ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक अपन कंप्लीट इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस पूरा खत्म कर देंगे। हो सकता है भाई पंद्रह बीस दिन आगे पीछे जाए, है ना, ये प्लान है, पर इसमें अपन हो जाएगा ना। हर साल अपन ऐसे ही करते हैं, इस बार यूट्यूब पे मैं पूरा फ्री कराने वाला हूँ, तो मेक श्योर यार सबके साथ शेयर करना है ना। जैसे ही हमारा ये खत्म होगा, अगर तुम लोगों ने ढंग से सपोर्ट दिखाया और हम टारगेट लेके चलते हैं यार कि ये सीरीज खत्म होने तक हम इस चैनल पे दो लाख सब्सक्राइबर कर ले, आज पचास हजार है, टारगेट लेके चलते हैं और तुम लोग सा, साथ दोगे तो बिल्कुल हो जाएगा ना। तो भाई लाइक और शेयर जरूर कर देना यार दोस्तों के साथ भाई, है ना, क्योंकि देखो यार मेरे पास वो मिलियन वाले सब्सक्राइबर नहीं है ना, तो मेरे बारे में जो भी बच्चों को पता चलता है वो मेरे स्टूडेंट्स के थ्रू पता चलता है। इतने साल से जितने भी बच्चे मुझसे kota में पढ़े, दिल्ली में पढ़े, जहां भी पढ़े हैं, उसके थ्रू ही बच्चे मुझे जानते हैं ना। अब तुम लोग पढ़ रहे हो तो मेक श्योर है उसे फैलाओ यार, है ना, ताकि मुझे भी अंदर से मोटिवेशन आए, पूरी टीम इतनी सारी जो काम करती है, है ना। उसके बाद हम क्रैश कोर्स स्टार्ट कर देंगे, रिवीजन तुम्हारे स्टार्ट करा देंगे, मतलब रोकेंगे नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो टारगेट लेते हैं ना। इसके अलावा इसके इससे रिलेटेड अभी भी कोई डाउट वगैरह है बैच से रिलेटेड मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना, नहीं तो टेलीग्राम पे तो ये सब तुम्हें मिल जाएगा, ठीक है। तो भाई लाइक कर देना, सब्सक्राइब शेयर वगैरह कर देना, ठीक है। Bye bye guys.